हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त आशुतोष स्वामी। स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel dare to be unique. दोस्तों, आज बात करेंगे honey badger दुनिया का सबसे खतरनाक निडर जानवर क्यों है और साथ ही उस पॉइंट के बारे में जिसकी चर्चा थंबनेल में की गई है। तो बात करते हैं नंबर वन पॉइंट। honey badger की खाल बहुत ज़्यादा मजबूत लचीली होती है। इसकी खाल इतनी मजबूत होती है कि तलवार का वार भी इस पर बेअसर है। लगभग 60 मिलीमीटर मोटी होती है इसकी खाल। कोई भी जानवर इसे आसानी से नहीं भेद सकता, चाहे वह शेर, तेंदुआ या लकड़बग्घा ही क्यों न हो। पॉइंट नंबर टू, इसके जबड़े बेहद मजबूत होते हैं। इतने मजबूत कि पेड़ों की छाल हड्डियां तक को खा जाता है, तो ऐसे जबड़ों से भला कौन बचेगा। कछुए का खोल जो इतना मजबूत होता है जिसे कोई अन्य जानवर नहीं तोड़ सकता, परंतु यह उसे भी तोड़ डालता है। पॉइंट नंबर तीन, इसके पंजे मजबूत धारदार होते हैं। इनकी मदद यह शिकार को पकड़ने में या जमीन में सुरंग खोदने में करता है। इन्हीं पंजों के द्वारा यह कब्रें खोदकर मुर्दों को भी खा जाता है। पॉइंट नंबर चार, इसके शरीर की बनावट कुछ ऐसी होती है कि शिकारी जानवरों के लिए इसे पकड़ना आसान नहीं होता। आकार में छोटा होने के कारण यह सरलता से पलटकर हमला कर देता है। सबसे प्लस पॉइंट इसके शरीर का यह है कि इसके शरीर का कोई विशेष भाग शिकारी जानवरों के लिए एक्सपोज नहीं होता, जिसके कारण उन्हें इसे पकड़ना आसान नहीं होता। पॉइंट नंबर फाइव, अगर कोई honey badger को पकड़कर उठा भी ले या कोई पीछे से पकड़ ले तो यह अपनी गुदा से एक ऐसी विशेष गंध का स्प्रे छोड़ता है जो लगभग चौदह मीटर दूर तक जाता है, जिससे शिकारी का दिमाग चकरा जाता है और वह इसे छोड़ने पर मजबूर हो जाता है। पॉइंट नंबर छः, honey badger पर आप जानते हैं अधिकांश जहर का कोई असर नहीं होता, इसीलिए यह सांप, बिच्छू, अजगर का आराम से शिकार कर सकता है। पॉइंट नंबर सात, honey badger एक बुद्धिमान प्राणी है। यह मनुष्य की तरह प्लानिंग करता है और स्थिति के अनुसार ही निर्णय लेता है। देखिए, जब इसे कैद किया गया, जब सबसे पहले इसे बाड़े में कैद किया गया तो यह सांकल खोलकर निकल गया। जब इसे चार दीवारी पर कैद किया गया तो उसमें मौजूद पेड़ पौधों पर चढ़कर यह बाहर कूद गया। जब पेड़ पौधों की शाखाएं काट दी गई तो उन कटी हुई टहनियों को दीवार के सहारे लगाकर यह एटीट्यूड।
यह गुस्सैल आक्रामक स्वभाव का प्राणी है। यह इसकी प्रकृति भी है और मजबूरी भी। मजबूरी इसलिए क्योंकि अगर इसका आक्रामक स्वभाव नहीं होगा तो बड़े शिकारी इसका आसानी से शिकार कर लेंगे, जबकि इसके आक्रामक स्वभाव के कारण किसी भी बड़े शिकारी जानवर के लिए इस पर हमला आसान नहीं होता, क्योंकि यह पलटकर उन पर हमला कर देता है। Point number 9, attack On testis. कई रिसर्च में यह देखा गया है कि honey badger बड़े शिकारी प्राणी जैसे शेर, तेंदुआ, लकड़बग्घा आदि के वृषण टेस्टिस मतलब गोलियों को निशाना बनाते हैं। अब यह मजबूरी है इस प्राणी की, क्योंकि ऐसी स्थिति जिसमें जीवित बच निकलना असंभव होता है तब यह उनकी गोलियों को निशाना बनाता है। अब यह तो कोई भी समझ सकता है कि अगर बंदूक की गोलियां ही खराब हो जाए तो बंदूक का काम, मेरा मतलब अगर गोलियों पर हमला हो जाए तो फिर जान खतरे में आ जाती है, लाइक this. अब इसी नीति के कारण अधिकांश जानवर इससे उलझने से बचते हैं और यह सटीक नीति भी है और इसे आप कुटिलता भी कह सकते हैं। अगर चैनल अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.